Hello, welcome to Chinmayi cakes and classes. आज हम बनाएंगे शुगर लेस। शुगर लेस बिल्कुल एडिबल होती है, आप इसे खा सकते हो। इसका यूज़ हम केक डेकोरेशन के लिए करते हैं। जब हम ये शुगर लेस केक पर अप्लाई करते हैं तो बहुत ही प्यारा लुक आता है केक को, मतलब एकदम डिसेंट लुक आता है केक में। आज हम इस वीडियो में दो प्रकार से शुगर लेस बनाएंगे, बहुत ही इजी मेथड से दोनों भी। तो चलिए शुगर लेस बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपको एक सिलिकॉन शीट की ज़रूरत पड़ेगी। ऐसी शीट्स मार्केट में इजीली अवेलेबल होती है। एक्चुअली मेरे शीट में छोटे छोटे पैटर्न्स है, आपको अगर एक बड़ा वाला पैटर्न चाहिए तो सिंगल पैटर्न भी उसमें आता है। यहाँ पर हम गोल्डन डस्ट का यूज़ कर रहे हैं, ये भी एडिबल है। पहले तो हम गोल्डन कलर की लेस बनाएंगे। इसके लिए हम शीट की एक डिज़ाइन पर, मतलब इसमें तीन पैटर्न है, तो एक पैटर्न पर हम गोल्डन डस्ट लगाएंगे और उसके बाद हम जो यूज़ करेंगे वो है रेडीमेड लिक्विड टाइप का सोल्यूशन आता है। इस तरह से हम गोल्डन डस्ट लगा लेंगे और जो एक्स्ट्रा वाली डस्ट है वो निकाल लेंगे। Then we will apply readymade solution. इस तरह की मार्केट में बॉटल आती है, ये पर्ल वाइट कलर की, इसमें पिंक कलर आता है, स्काई ब्लू कलर आता है, गोल्डन कलर आता है। एक्चुअली ये पर्ल वाइट इसलिए मैंने ली है कि जिस कलर की भी आप बनाना चाहते हो लेस, तो हम इसमें जेल कलर ऐड कर सकते हैं और उससे हम लेस बना सकते हैं। यहाँ पर मुझे गोल्डन चाहिए, इसलिए मैं पहले तो गोल्डन डस्ट लगा ली और उसके बाद जस्ट ये सोल्यूशन अप्लाई कर रही हूँ। आप इसे सिलिकॉन के स्पैचुला की मदद से भी अप्लाई कर सकते हो या पैलेट नाइफ की मदद से भी अप्लाई कर सकते हो। एक ध्यान रखें, कोई भी मतलब थोड़ा सा भी डिज़ाइन छूटना नहीं चाहिए, बिल्कुल इवनली ये सॉल्यूशन स्प्रेड होना चाहिए और ये ज़्यादा थिक नहीं, मतलब पूरा का पूरा आप देख सकते हो यहाँ पर हम कैसे फिनिशिंग कर रहे हैं, पूरा डिज़ाइन कवर कर रहे हैं और उस पर एक्स्ट्रा भी मटेरियल नहीं रखेंगे, मतलब एक्स्ट्रा सॉल्यूशन नहीं रखेंगे, पूरी डिज़ाइन हम कवर कर रहे हैं। इस तरह से हम इसे इवनली स्प्रेड कर रहे हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही प्यारी डिज़ाइन लग रही है, है ना। यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा रही हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आए कि कैसे इवनली स्प्रेड करना है। यहाँ पर तो हमने एक साइड सिल्वर बनाई, एक साइड गोल्डन दिखेगी अब ये। चलिए अब हम दूसरा वाला डिज़ाइन बनाते हैं। इसमें हम दूसरा वाला जेल कलर यूज़ कर रहे हैं, मतलब जिस कलर की भी आप बनाना चाहते हो वो जेल कलर आप यूज़ कर सकते हो। जस्ट वन ड्रॉप इनफ है इसके लिए। ये आपकी चॉइस है कि आपको किस कलर में शुगर लेस बनानी है। और मैं एक बात आपको ज़रूर बताऊंगी कि आपको अगर बड़ा वाला पैटर्न मिलता है लेस का तो डेफिनेटली वो आप बड़ा वाला पैटर्न खरीदिए, क्योंकि ये बहुत ही प्यारा लगता है।
और ये छोटे वाला पैटर्न थोड़े से डेलिकेट होती है, इसके लिए अगर आपके पास बड़ा वाला अवेलेबल होता है मार्केट में तो आप बड़ा वाला पैटर्न ही ज़रूर ख़रीदिए। जिस तरह से हमने पहला वाला पैटर्न बनाया है उसी तरह से हम सेकंड पैटर्न भी बनाएंगे। सिर्फ आपकी कलर की चॉइस है, जिस कलर में भी आप बनाना चाहते हो उस कलर में आप बना सकते हो। सिर्फ एक ही बात ध्यान रखनी है कि ये इवनली स्प्रेड होना चाहिए, डिज़ाइन कहीं पर भी छूटनी नहीं चाहिए, क्योंकि जब हम इसे डीमोल्ड करेंगे तब डिज़ाइन छूटने की वजह से ये अच्छी तरह से नहीं निकल के आता, डीमोल्ड अच्छी तरह से नहीं होता, ये टूट जाती है बीच बीच में। इसलिए हम इसे इवनली लगाएंगे, मतलब पूरी अच्छी तरह से प्रिकॉशन से लगाएंगे। चलिए आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा देते हैं। इस तरह से हमने ये इवनली स्प्रेड किया हुआ है, कहीं पर भी हमने डिज़ाइन का पैटर्न मिस नहीं किया है। इसी तरह से हम थर्ड वाला पैटर्न भी बना लेंगे। देखिए ये तो बहुत ही इजी मेथड है, रेडीमेड सॉल्यूशन आता है मार्केट में, हमें जस्ट उसे इवनली स्प्रेड करना है और थोड़ी सी प्रिकॉशन लेनी है, बहुत ही इजी है, है ना। लेकिन मैंने वीडियो के स्टार्ट में ही आपको बता दिया है कि हम दो मेथड से शुगर लेस बनाएंगे। ये तो हमारी पहली वाली मेथड है, इसके बाद हम डिस्कस करेंगे वो सेकंड वाली मेथड होगी, जिससे अगर हमारे पास रेडीमेड सॉल्यूशन नहीं है शुगर लेस का, तब भी हम ये शुगर लेस अच्छे तरह से बना सकते हैं। चलिए इस तरह से हमने तीनों पैटर्न्स बना लिए। फर्स्ट वाले में हमने गोल्डन डस्ट का यूज़ किया, इसकी वजह से वो लेस एक साइड से गोल्डन लगेगी, एक साइड से सिल्वर दिखेगी। बीच वाले में हमने, मतलब मिडल वाले में हमने जस्ट सिल्वर यूज़ किया है और जस्ट बॉटम वाले में हमने एक जस्ट वन ड्रॉप हमने जेल कलर का यूज़ किया है। देखिए ये आपकी चॉइस है कि आपको कौन से कलर में शुगर लेस बनानी है, तो आप अपने हिसाब से वो कलर यूज़ कर सकते हो। अब हम डिस्कस करेंगे कि ये डीमोल्ड कैसी होती है। मतलब ये शुगर लेस तो हमने बना ली है, लेकिन इसे निकालते कैसे, इसे डीमोल्ड कैसे करते हैं। देखिए इसकी भी दो मेथड्स हैं। अगर हमारा केक नेक्स्ट डे डिलीवर होगा, मतलब हमें नेक्स्ट डे केक बनाना है, तो हम इसे पूरी रात तक अच्छी तरह से ड्राई करने के लिए रख देंगे। नेक्स्ट डे वो ड्राई हो जाती है। लेकिन अभी रेनी सीज़न है, अगर वो नेक्स्ट डे ड्राई नहीं हुई तो आपको ज़्यादा घंटे वेट करना पड़ेगा। और इसे ड्राई करने की दूसरी मेथड ये है कि आप इसे 50 डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब 50 डिग्री सेंटीग्रेड पर 30 मिनट्स तक ओवन में बेक कर सकते हो। उसके बाद भी ये अच्छी तरह से डिमोल्ड हो जाती है। मेरे पास तो टाइम था, इसलिए मैंने near about 18 to 20 hours wait किया। उसके बाद देखिए ये ड्राई हो चुकी है कम्प्लीटली। मैं आपको जूम करके दिखा देती हूँ। अगर आप पहली वाली पिक्चर देखें और ये वाली पिक्चर देखें तो आपको समझ में आएगा कि ये ड्राई होने के बाद कैसी दिखती है।
अब हम ये शुगर लेस डीमोल्ड कर लेंगे। देखिए थोड़ा सा थोड़ा सा हम हमारे थंब से ये शुगर लेस डीमोल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं। थोड़ा सा टूट भी सकता है, मतलब साइड से थोड़ा सा जब हम निकाल रहे हैं तो थोड़ा सा साइड से टूट सकता है। इसके लिए थोड़ा धीरे धीरे, थोड़े से प्यार से, थोड़े प्रिकॉशन के साथ निकालें। हमें कोई जल्दी नहीं है, क्योंकि जब ये निकल के आ जाएगी पूरी तरह से तो आप देख सकते हो कितनी प्यारी लगती है। अगर आप धीरे धीरे इसे निकालने की कोशिश करोगे तो ये अच्छी तरह से डीमोल्ड हो जाती है। डेफिनेटली हमारा वीडियो में भी थोड़ा सा लंबा हो सकता है, क्योंकि मुझे ये आपको अच्छी तरह से दिखाना है, क्योंकि शुगर लेस बनाना बहुत इजी है। सिर्फ इसे डीमोल्ड करते हैं ना तब थोड़ा ज़्यादा प्रिकॉशन लेनी पड़ती है, थोड़ा सा प्यार से, थोड़ा हल्के हाथ से इसे निकालना पड़ता है। लेकिन हम पेशेंस रखेंगे और इसे धीरे धीरे निकालेंगे ताकि डिज़ाइन का कोई भी पार्ट ब्रेक ना हो, वो अच्छी तरह से निकल के आ जाए। इस तरह से हमने जो शुगर लेस का हमारा पहला वाला पैटर्न है वो अच्छी तरह से डीमोल्ड कर लिया है। आप यहाँ पर देख सकते हो वो बहुत ही अच्छी तरह से डीमोल्ड हो गई है। चलिए आपको जूम करके दिखा देते हैं कि हमारी शुगर लेस कितनी प्यारी बनी है, है ना। चलिए अब हम इसे प्रेस करके देखेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो कि मेरी जो रिस्ट की नसें हैं वो उभर के आ रही हैं। मतलब हम इस पर, मतलब शुगर लेस पर कितना भी प्रेशर डालें ये डैमेज नहीं होती। हमने हमारी शुगर लेस को इतना प्रेस किया लेकिन वो कहीं पर भी डैमेज नहीं हुई है। ये बात इसलिए है कि हमने पूरी प्रोसीजर है वो शुगर लेस बनाने की वो अच्छी तरह से फॉलो की है। अगर आप इतना वेट करोगे, अच्छी तरह से प्रोसीजर फॉलो करोगे तो शुगर लेस बहुत ही अच्छी तरह से बन जाती है। अब हम ये सेकंड वाला शुगर लेस है वो निकालेंगे। डेफिनेटली हमने यहाँ पर शुगर सॉरी गोल्डन डस्ट डाली थी, इसलिए ये एक साइड गोल्डन लगेगी, एक साइड सिल्वर दिखेगी। जैसे हमने शुगर लेस का पहला वाला पैटर्न डीमोल्ड किया था, उसी तरह से उसी मेहनत से प्रिकॉशन से हम सेकंड वाला पैटर्न भी डीमोल्ड कर रहे हैं। डेफिनेटली इसी तरह से हम हमारा थर्ड वाला पैटर्न भी डीमोल्ड कर लेंगे। देखिए इसमें एक ही बात है कि आपको इसे इवनली स्प्रेड करना है। जब हम इसे डीमोल्ड करते हैं तो थोड़ा प्रिकॉशन से, थोड़ा प्यार से, थोड़ा उसे टाइम देना पड़ता है, थोड़े हल्के हाथ से इसे डीमोल्ड कीजिए, बहुत ही अच्छे तरह से शुगर लेस निकल के आ जाती है। चलिए अब तो हमने शुगर लेस बना ली, उसे अच्छी तरह से डीमोल्ड किया, ये कहीं पर भी ब्रेक नहीं हुई है। लेकिन हम इसे स्टोर कर सकते हैं क्या? हाँ बिल्कुल, आप इसे स्टोर कर सकते हो, लेकिन जब भी आप स्टोर करो इसे तो एयर टाइट कंटेनर में ही आपको इसे स्टोर करना पड़ेगा। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में सिक्स मंथ तक इसे स्टोर कर सकते हो।
लेकिन मेरा एक पर्सनल ओपिनियन है कि आप इसे छः महीने तक स्टोर मत कीजिए। आप आपके कस्टमर को कुछ भी बना के दीजिए तो फ्रेश पर होना चाहिए, मतलब केक भी फ्रेश है, शुगर लेस भी फ्रेश है, तो उसकी टेस्ट बहुत ही अच्छी रहती है। आप इसे बिफोर टू डेज़ बनाओ, बिफोर थ्री डेज़ बनाओ, बिफोर फोर डेज़ बनाओ, तो केक पर जब अप्लाई करते हो तो ये फ्रेश रहती है। मुझे ऐसा लगता है कि होम बेकर्स की पहली आइडेंटिटी कि उनके पास जो भी फूड मिलता है वो बिल्कुल फ्रेश होता है, तो हमें हमारे कस्टमर को बिल्कुल फ्रेश फूड ही देना चाहिए। चलिए अब हम शुगर लेस बनाने के लिए सेकंड मेथड डिस्कस करेंगे। इस मेथड में कम खर्चे में बहुत ही अच्छी तरह से हम शुगर लेस बना सकते हैं। यहाँ पर हम one fourth cup hot water लेंगे, बिल्कुल उबला हुआ पानी लेंगे, बिल्कुल हॉट वाटर लेंगे। इसके बाद one and one fourth T S P, I am saying T S P, इस तरह का सी एम सी पाउडर आता है। One and one fourth T S P हम यहाँ पर C M C powder use कर रहे हैं। आप चाहो तो सी एम सी पाउडर की जगह पर आप टाइलोस पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। और इसे अच्छी तरह से विस्कर से मिक्स करेंगे। C M C powder stabiliser का काम करती है, आप इसे आइसक्रीम में भी यूज़ कर सकते हो। और एक बात, जब आप सी एम सी पाउडर ख़रीदो तो उस पर ग्रीन साइन होना चाहिए, मतलब इसमें वेज और नॉन वेज दोनों तरह के आते हैं। अगर आप वेजिटेरियन हो तो उस पैक पर अच्छी तरह से देखें, अगर ग्रीन साइन है तो ही ख़रीदें। इसे अच्छी तरह से विस्क करने के बाद हम इसे 10 मिनट तक ऐसे ही रख देंगे। 10 मिनट बाद आप इसे देख सकते हो, ये पूरी तरह से घुल गई है सी एम सी पाउडर और ये मिक्सचर स्टिकी भी हो गया है। इसके बाद हम इसमें one T S P corn syrup या कॉर्न स्टार्च यूज़ करेंगे। यहाँ पर हमने just one T S P corn syrup डाला है और वो अच्छी तरह से विस्कर से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से घुल जाना चाहिए, पूरी तरह से मिक्सचर होमोजेनियस होना चाहिए। इसके बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून पाउडर शुगर। देखिए इसे हमें छान के लेना है। जस्ट हम वन टेबलस्पून पाउडर शुगर का यूज़ कर रहे हैं और इसके बाद इसी में जाएगा टू टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर। आप यहाँ पर देख सकते हो ये कॉर्नफ्लावर है, टू टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर का यूज़ हो रहा है और वन टेबलस्पून आइसिंग शुगर डालिए या पाउडर शुगर डालिए, लेकिन हमें इसे स्ट्रेन करके लेना है, मतलब इसे छान के ही लेना है ताकि हमारा जो सॉल्यूशन बन रहा है वो बिल्कुल होमोजीनियस बने, इसमें थोड़ी सी भी लम्स ना हो, इसकी वजह से हम इसे छान के ही लेंगे। अब हमने सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करके लिए हैं।
अब इसे होमोजीनियस बनाएंगे मिक्सचर को, मतलब अच्छी तरह से विस्कर से विस्क करेंगे, बिल्कुल भी इसमें लम्स ना हो, इसमें गांठ ना हो, ताकि जब हम इसे सिलिकॉन मैट पर स्प्रेड करें तो इवनली स्प्रेड हो। मैंने आपको पहली मेथड में भी बताया है कि अगर ये इवनली स्प्रेड नहीं होता तब जब हम सिलिकॉन मैट से हमारी शुगर लेस निकाल लेते हैं, डिमोल्ड करते हैं, तो वो बीच बीच में टूट जाती है। इसके लिए हमारा ये मिक्सचर पूरी तरह से होमोजीनियस होना चाहिए और ये इवनली स्प्रेड भी करेंगे हम। इस तरह से हमने शुगर लेस बनाने वाला मिक्सचर रेडी कर लिया है। बहुत ही कम खर्चे में तैयार हो जाता है और इसे तीन पार्ट में डिवाइड किया है। पहले पार्ट में यहाँ पर सुपर रेड जेल कलर का यूज़ किया है। हमने first time palette knife use किया था, वो अलग टाइप के पैलेट नाइफ होते हैं। यहाँ पर हम सिलिकॉन का स्पैचुला यूज़ कर रहे हैं। कोई मैटर नहीं करता कि आप किस चीज़ से स्प्रेड करो, सिर्फ ये इवनली स्प्रेड होना चाहिए, यही सिर्फ इसमें प्रिकॉशन लेनी है। यहाँ पर हमने रेड वाला सॉल्यूशन है, मिक्सचर है, वो इवनली स्प्रेड किया है। अब हम सेकंड वाला पैटर्न बनाएंगे। इसके लिए हम थोड़ा सा गोल्डी लुक देंगे, लेकिन पहले तो हमने गोल्डन डस्ट इसमें पहले यूज़ की थी, लेकिन यहाँ पर हम लेमन येलो और मेटेलिक गोल्ड ये जेल कलर्स यूज़ कर रहे हैं और उसके बाद उसमें थोड़ा सा ही गोल्डन डस्ट डाला है। देखिए यहाँ पर हम इसे भी अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेंगे। लेकिन एक बात आपको अच्छी तरह से ध्यान में रखनी होगी, अगर आप इसमें गोल्डन डस्ट डालते हो और ये अवन में अगर आप इसे ड्राई करते हो तो इसका गोल्डननेस थोड़ा सा कम हो जाता है, लेकिन हम नेचुरल प्रोसेस से अगर ये ड्राई करते हैं तो ये गोल्डन का गोल्डन ही लगेगा, बिल्कुल भी इसका शेड डल नहीं लगेगा। अब हम इसे नियर अबाउट ट्वेंटी आवर्स के बाद इसे अच्छी तरह से ड्राई हो जाने के बाद ही डिमोल्ड करेंगे। इस तरह से हमने दोनों मेथड से शुगर लेस बना ली है। दोनों भी मेथड बहुत ही इजी है। आप थोड़ा सा प्रिकॉशन लीजिए, थोड़ी सी जो कुछ भी मैंने वीडियो में ट्रिक्स बताई वो सारी अप्लाई कीजिए तो डेफिनेटली आपकी शुगर लेस बहुत ही अच्छी बनेगी। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा है तो हमारा channel means chinmayi cakes and classes channel ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अब मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.